कि नमस्का दोस्तों इंडियाने उसके डिजिटल प्रिटफर्म पर आप सभी के बहुत-बहुत स्वागत है मैं हूँ आपके साथ तोरह तिर पाथी दोस्तों चुलिए अब आपको बताता हूं कि हिंदी के पीपर अगर आप देने जा रहे हैं अगर आप हिंदी के विद्या कुछ है तो सबसे पहले लिखने का तरीका कुछ जो पॉइंट से मैं आपको बता देता हूं कैसे जो एक्जामनर को आप अपने इंफ्लेंस विलाएंगे कैसे वह आपको ज्यादा नमबर देगा इसको करने के लिए ज्यादा आपको परिशान होने की जरुवत नहीं है कु अच्छी जो है कैची पंचलाइन पहले आप ब्लैक से लिखिए ब्लैक को लिखने के बाद लिखने के बाद नीचे अंडर लाइन उसको कीजिए एक एरो बनाईए फिर जहां से एरो खतम हो रहा है उसके नीचे से आप लिखना शुरू करें तक जाना समझ जाएगा आप तो से थोड़ा साफ का स्पेस भी कंजीम हो जाएगा और आप वहां से गर लिखेंगे फिर इसके बाद चितनी भी आपके अच्छे कोटेशन हैं पॉइंट्स हैं जो क्लियर हैं उसको पहले आप जो आपको सही सटी पता है कि यही है उसको आप लिख लिजे एक्जाम में ह बहुत सारे शात्र होते हैं पेपर मिलता है पेपर मिलते सौल करना शुरू कर देते हैं ठीक है अची बात है समय जादा नहीं होता हमारे पास ऐसा करना चाहिए लेकिन पेपर मिलने के बाद भी कि क्या प्रोसेस है उसको देखी जैसे ही आपने आपको आपके एक्जामनर पेपर दिया क्लास्रूम में पेपर डिस्ट्रिब्यूट हुआ आप पहले पांच मिल दीजिए उस पेपर को पहले पढ़ लिए प्रश्न को पढ़ दीजिए और देखिए उन प्रश्नों में सबसे अच्छा सटीक एंस्वर आपको के उत्तर किसका पता है जिसका सबसे पता हो सबसे पहले उसको लिखिए कुछ लोग हम में से ऐसे होते हैं पीपर मिलते हैं वह एक तरब से पूरा पीपर स्वाल करते हैं पहला दूसरा तीसरा चौथा पाच्वा इस तरीके वह करते हैं ठीक है अच्छी बात है इससे एक्जामनर को कौपी स्वाल करने में जब आप सही पहला प्रशन इंफरमेटी और अच्छी से करेंगे एक्जामना समझ जाएगा कि बच्चा जो है वह जानता है पढ़ा लिखा है इसलिए वह आपको नंबर देता चला जाए इससे आपका नंबर बढ़ जायता है